Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार किसान मित्रों, आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि PM किसान सम्मान निधि का जो भी लाभार्थी जो कि इसके लिए एलिजिबल नहीं है, वो अपना अकाउंट अगर नहीं बंद करवाए हैं तो उनको लंबा चौड़ा हर्जाना भरना पड़ सकता है। आज मैं यही वीडियो में बताने वाला हूँ कि वो बेनिफिशरी जिनका कि अकाउंट इनएक्टिव हो गया है और जिनका अभी एक्टिव है, दोनों में कंपैरिजन करके दिखाऊंगा। तो आप इसका स्टेटस, बेनिफिशरी का स्टेटस देखने के लिए यहाँ बेनिफिशरी स्टेटस है, इस पर आप क्लिक करेंगे। बेनिफिशरी स्टेटस पे क्लिक करने के बाद यहाँ आपको तीन ऑप्शन मिल जाता है, आधार नंबर, मोबाइल नंबर और अकाउंट नंबर। ये सारा दे के आप अपना स्टेटस जान सकते हैं। तो चलिए यहाँ हम आधार नंबर देते हैं और गेट डाटा पे क्लिक करेंगे। उसके बाद इसका डिटेल्स फार्मर्स का आ जाएगा। यहाँ देखिए, यहाँ आपको साफ-साफ लिखा हुआ है कि ये जो है बेनिफिशरी एक्टिव है या इनएक्टिव है। तो ये बेनिफिशरी जो है अभी एक्टिव है, इसके लिए एलिजिबल कैंडिडेट हैं और इनको आठवीं किस्त जो अभी आने वाली है वो आठवीं किस्त इनको ज़रूर आएगा। इनको ये देखिए सारा इंस्टॉलमेंट मिला हुआ है और इनको आठवीं किस्त जल्द ही आ जाएगा। और दूसरा मैं सेम इसी वीडियो में बताने वाला हूँ कि वो बेनिफिशरी जो कि अपना अकाउंट बंद करवा दिए हैं, उनको वो जो है इस योजना के लाभ लेने के लिए इनएलिजिबल थे। जैसे आप इसमें देखिए वीडियो में जैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ एक्टिव और इनएक्टिव है। यहाँ पे जो है ये बेनिफिशरी इनएक्टिव है। यहाँ आपको क्लियर दिख रहा होगा कि यहाँ बेनिफिशरी इनएक्टिव है, क्योंकि यहाँ रीजन में देखिए beneficiary is inactive due to ineligibility. इनको इस योजना में जो भी पैसा अभी तक मिला हुआ है सारा का सारा जो है वापस करना होगा। तो कोई भी किसान भाई अगर इसके लिए इनएलिजिबल हैं या धोखा से इसका पैसा उठा रहे हैं, वो सावधान हो जाएं और उनको जल्दी से जल्दी अपना प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि वाला बंद करवा लें, नहीं तो आपको सारा का सारा पैसा जो है वापस भरना पड़ सकता है। और जो भी किसान एलिजिबल हैं उनको सारी किस्त मिलेगी, वो बिल्कुल निफिक्र रहें, उनको कोई टेंशन लेने की ज़रूरी नहीं है। उनका सेवेंथ इंस्टॉलमेंट आया है, आठवां इंस्टॉलमेंट बहुत ही जल्दी उनके अकाउंट में आ जाएगी। तो चलिए किसान भाइयों से अनुरोध है कि इस वीडियो को अगर अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और वो किसान जो इसके लिए एलिजिबल नहीं हैं उन तक ज़रूर पहुंचाएं और वो अपना एप्लीकेशन जो है बंद करवा लें, क्योंकि हर्जाना भरना पड़ सकता है।